लिमिटेड की ओर से आपका तहे दिल से स्वागत करती हूँ। यस आज हम लोग यहाँ पर आ, ओके हाँ। आज हम लोग यहाँ पर आ, एक बहुत ही बढ़िया वेबिनार की वेबिनार को इनिशिएट कर रहे हैं जिसका नाम है Lilawati Hindi में। यस तो आपको पता होगा कि ये Lilawati ये जो किताब है ये भास्कराचार्य जी ने लिखी थी। ज़्यादा डिटेल्स सुधाकर Agarkar Sir देने वाले हैं लेकिन मैं इन शॉर्ट थोड़ा सा बोलूँगी कि गणितालय क्या है और उस पर क्या क्या एक्टिविटीज़ होती है। वैसे अगर देखा जाए तो बच्चों को बहुत डर लगता है गणित तो ये जो विषय है ये इस गणित विषय की जो का जो डर होता है ये बच्चों के दिल से हटाने के लिए हम लोग ये गणितालय करके प्लेटफॉर्म रन करते हैं। गणित अगर आप देखोगे तो सभी जगह पर है। कैसे? तो चलो देखते हैं। आप अगर सुबह जल्दी सवेरे उठते हो, ये कितने बजे उठते हो, वहाँ पर भी गणित है। आप तैयार होके स्कूल जाते हो, आपका स्कूल आठ बजे है तो वहाँ पर भी गणित है। आपके स्कूल में कितने बच्चे हैं? यस, मान लीजिए आपके स्कूल में पचास बच्चे हैं तो वहाँ पर भी गणित है। ठीक है, तो यहाँ से गणित की जो शुरुआत होती है, यस, फिर आप देखोगे कि आप जैसे जैसे बढ़ते जाते हो आपके गणित बदलते जाते हैं, लेकिन गणित रहता है। यस, तो ये जो गणित है, यस, इसको, इससे हमें डरना नहीं है। इससे अगर आप दोस्ती कर लोगे तो आप बहुत बढ़िया तरीके से आपकी लाइफ व्यतीत कर पाओगे। यस, तो इसमें आप देखोगे कि गणित ये विषय है, लेकिन ये गणित, गणिती विचार जो है ये आपको बहुत अच्छी तरीके से अगर आप आत्मसात कर ले तो आपकी लाइफ बहुत बढ़िया हो जाएगी। तो ये गणिती विचार हमें क्या करता है, तो लॉजिकल थिंकिंग बढ़ाता है। लॉजिकल थिंकिंग बढ़ाता है, रीजनिंग बढ़ाता है। इससे क्या होगा, आप जिस किसी भी फ़ील्ड में जाओगे उसमें आप देखोगे कि आप कामयाब हो रहे हो। यस, तो इसीलिए हम लोगों को ये गणित जो है इसे आत्मसात करना है। ये विषय तो है ही नो डाउट, लेकिन आप इसके पीछे का जो गणितीय विचार है उसको अगर आप आत्मसात करोगे तो बहुत बढ़िया आपकी प्रगति होती आपको दिखेगी। तो ये गणितालय प्लेटफॉर्म हमारा जो है ये बेसिकली आजीवन सभासदत्व देता है बच्चों को, एक बार ज्वाइन करते हैं तो। इस पर बहुत सारे हम लोग एक्टिविटीज रन करते हैं जिससे बच्चों की गणित इस विषय का जो डर होता है वो कम हो जाए, यस, निकल जाए।
आ, हम लोग हर मंगलवार के दिन हम लोग देखते हैं कि एक पहेली पोस्ट करते हैं जो बच्चों को विचार करने के लिए प्रवृत्त करती है और वो बहुत ही इंटरेस्टिंग होता है और अगर इंटरेस्ट से वो सॉल्व करने लगेंगे तो उनको महसूस होगा कि गणित कितना अच्छा है और कितना सिंपल होता जा रहा है। फिर हम लोगों ने देखा कि गणित हर जगह पर है तो मैथ्स डांस में भी गणित है, म्यूज़िक में भी गणित है, फोक म्यूज़िक में भी गणित है, तो सभी जगह पर गणित है। तो हम लोगों ने एक वेबिनार सीरीज़ कंडक्ट की थी जिसमें उस क्षेत्र के जो प्रसिद्ध व्यक्ति है उन्होंने उसमें सहभाग लिया था और गणित और उनका जो विषय है, मान लीजिए डांस है, तो उसका रिलेशन और वो कितना गणित उसका उसके ऊपर कितना प्रभाव डालता है, यस, ये ऐसे प्रकार की एक वेबिनार सीरीज़ हम लोगों ने कंडक्ट की थी। फिर स्टोरीज ऑफ़ इन्वेंशन, हमें पता है कि कोई शोध होता है, किसी भी चीज का शोध होता है तो उसके पीछे बहुत सारे कष्ट होते हैं। अब ये जो कष्ट है ये हम लोगों के सामने नहीं आते हैं। किसने शोध किया है, किसने इन्वेंशन किया है, ये हमें पता है, कौन से साल में किया होता है ये भी हमें पता होता है, लेकिन ये करते करते उन्हें बहुत सारी कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। और ये जो कठिनाइयों का सामना है ये हम हम लोगों के सामने डॉक्टर सुधाकर Agarkar Sir ने एक बहुत ही बढ़िया वेबिनार सीरीज़ के रूप में लाया है, जिसमें उन्होंने Marie Curie, madam Marie Curie, Jagdish Chandra Bose sir, George Washington Carver, Michael Faraday, ये जो बहुत ही प्रसिद्ध शास्त्रज्ञ है, इनके इन्वेंशन के पीछे इन्होंने कितने कष्ट किए हैं, ये आ, कहानी के रूप में उन्होंने इस वेबिनार में बताया है। फिर मैथमेटिक्स ऑफ़ इन्वेंशन, हम लोग साइंस पार्क जो होता है, जो है उसके साथ ये कोलैबोरेटिव काम कर रहे हैं, जिसमें हर एक एग्जिबिट, वहाँ पर जो भी एक्सपेरिमेंट होगा उसके पीछे क्या गणित है ये बताने के लिए हम लोग वहाँ पर एक मैथमेटिक्स ऑफ़ इन्वेंशन करके एक एक्टिविटी रन कर रहे हैं। इस एक्टिविटी में आप देखोगे कि उस एक्सपेरिमेंट में, उस एक्सपेरिमेंट में आप देखोगे कि क्या गणित है और वो बच्चों के सामने हम लोगों ने बहुत ही अच्छी तरीके से लाया है। फिर रिसेंटली हम लोग एक एक्टिविटी कर रहे हैं जो कि टाइड्स के ऊपर आधारित है, ज्वार भाटा, यस, इसके ऊपर आधारित है। अब ये ज्वार और भाटा ये तो रोज ही आता है समुंदर में, यस, लेकिन कुछ ऐसे टाइम्स है जिसमें ये ज्वार भाटे का जो समुद्र समुद्र जल की जो पातड़ी है उसकी जो स्तर है वो बढ़ता ही जाता है और ये जब बढ़ता है तो कहा जाता है कि सुपर टाइड आया है। तो ऐसे सुपर टाइड्स जो है ये जून महीने, जुलाई महीने और अगस्त महीने के कुछ दिनों में शेड्यूल किए बताए गए हैं। डी के सोमन करके जो पंचांग करते हैं उन्होंने इसके बारे में बताया है, प्रिडिक्शन किया है। और ये जो प्रिडिक्शन है, यस, इसके पीछे हम लोगों ने थोड़ा बहुत गणित होता है, इसका भी एहसास हम लोग करा के दे रहे हैं। और अगर ये गणित आपको पसंद आता है तो आप देख सकते हो कि ये कितना मजेदार हो सकता है। तो गणित यह विषय ये बहुत ही मजेदार, बहुत ही अच्छी तरीके से आपके सामने हम लोगों ने प्रस्तुत किया है। तो ऐसे ये और काफी सारे हमारी एक्टिविटीज है जो कि गणित विषय को बहुत, गणित विषय का जो डर होता है बच्चों के मन में, वो निकालने का काम हम लोग करते हैं। यस, तो इसके अलावा इसके अलावा आ, काफी सारी एक्टिविटीज और भी हम लोग लेके आने वाले हैं। उसमें से एक ये एक्टिविटी है जो कि Lilawati, ये Lilawati जो ग्रंथ है जो भास्कराचार्य जी ने लिखा था अपनी बेटी के लिए, ये इसका हम लोगों ने मराठी में भी स्टोरी टेलिंग के फॉर्म में मराठी में भी आ, उसके जो श्लोक है उसका निरूपण किया है। और ये सारी वेब सीरीज हमारे, ये 24 लेक्चर्स की जो वेब सीरीज हम लोगों ने मराठी में बनाई थी वो भी हमारे इस गणितालय पोर्टल पर अवेलेबल है। इसके अलावा अदर देन करिकुलम, यानी हमारे जो सिलेबस में होता है इसके अलावा जो भी मैथ्स होता है वो कंसेप्चुअली समझ में आना चाहिए, इसलिए हम लोगों ने काफी सारे वीडियोस इस गणितालय पोर्टल पर रखे हैं, तो आप वो देख सकते हैं। यस, तो ये था गणितालय इस प्लेटफॉर्म के बारे में थोड़ी सी इंफॉर्मेशन। अब मैं अब मैं अनुरोध करूंगी श्री अजय कुमार सर हरियाणा से कि वो दो शब्द कहे। आ, हर, मैं सर की पहचान करा देती हूँ। Ajay Kumar sir programme officer and in charge of Aanknaad programme है from directorate of education Haryana से। Yes, so very good morning sir. Sir, आप आपके शुभकामनाएं हमारे इस प्रोग्राम के लिए देंगे तो बढ़िया होगा। Over to you sir.
सभी को नमस्कार। जैसा कि आप जानते हैं कि हरियाणा में ये Aanknaad कार्यक्रम चल रहा है और Aanknaad कार्यक्रम हरियाणा में काफ़ी अच्छी तरह से बच्चों ने इसमें पार्टिसिपेट किया है। और अब आज की जो हमारा कार्यक्रम है उस कार्यक्रम के लिए हम हरियाणा के शिक्षा विभाग की तरफ से मैं आप सभी को शुभकामनाएं देता हूं और आशा करता हूं इसके तहत हमारे जो गणितालय पोर्टल पर भी हमारे बच्चे जुड़े हैं उन वो भी लाभान्वित होंगे। धन्यवाद।
Yes, thank you so much sir. अब हम लोग जिस वेबिनार सीरीज के लिए गैदर हुए हैं, यस, वो webinar series doctor Sudhakar Agarkar sir लेने वाले हैं। मैं उनकी पहचान करा देती हूँ। Presently Agarkar sir, he is working as a professor and dean at the VPM Academy of International Education and Research. Way Homi Bhabha Centre for Science Education TIFR में विज्ञान और गणित शिक्षा में लंबे करियर से रिटायर हो गए हैं। विज्ञान तथा गणित को लोकप्रिय बनाने का काम वे अलग अलग माध्यमों से करते हैं। उनके विशेष रुचि जो है वो सामाजिक रूप से वंचित छात्रों की शिक्षा में है। मुंबई और महाराष्ट्र के आदिवासी क्षेत्रों में वंचित छात्रों के साथ काम करते हुए उन्होंने समाज समाज के सामाजिक रूप से वंचित वर्गों के बीच विज्ञान और गणित सीखने की सुविधा के लिए उपचारात्मक, अनुदेशात्मक रणनीति विकसित की है। वे मराठी विज्ञान परिषद, जो कि एक क्षेत्रीय भाषा मराठी का उपयोग करके विज्ञान के प्रसार में अलग एक ऐसी स्वैच्छिक संगठन है, उसके वे आजीवन सदस्य है, जो विज्ञान और गणित को जन जन तक पहुँचाने के लिए कई तरह से लोकप्रिय कार्यक्रम आयोजित आयोजित करते हैं। उन्होंने कई लोकप्रिय लेख लिखे हैं जो विज्ञान पत्रिका, विज्ञान वार्ता और दिशा जैसे स्थानीय समाचार पत्रों और पत्रिकाओं में प्रकाशित हुए हैं। कई पुरस्कार और विशिष्टियाँ प्राप्त की है उन्होंने। उन, उनको कॉलेज के दिनों में काफ़ी सारी स्कॉलरशिप्स के वे हकदार हो चुके हैं। आ, उनका योगदान फंडामेंटल एजुकेशन में सर्वोत्कृष्ट सेवा है और उसके लिए उन्हें मैरी मैकार्डी अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार भी दिया गया है। उन्हें fellow of International Union of Pure and Applied Chemistry के तौर पर भी चुना गया है। उनके सौ से भी ज़्यादा राष्ट्रीय तथा अंतर्राष्ट्रीय जर्नल्स में पेपर्स है। उन्होंने बच्चों के लिए काफ़ी सारी किताबें लिखी है। How and why in science science quiz use of vacation for students personality development ऐसी बहुत सारी किताबें उन्होंने बच्चों के लिए लिखी है। यस तो आइए इस अष्टपहलू व्यक्तिमत्व को हम यह सीरीज़ लेने के लिए आमंत्रित करते हैं। Yes over to you sir.
नमस्ते अ, सभी को अ, हम अ, दूर से ही बात कर रहे हैं, फिर भी कोई हर्ज नहीं है। इस टेक्नोलॉजी के डेवलपमेंट ने ये पॉसिबल कर दिया है कि हम कहीं भी रहे एक दूसरे से बात कर सकते हैं और हमारे विचार दूसरों तक पहुँचा सकते हैं। तो जैसे मैडम ने अभी कहा कि ये जो लीलावती नाम का ग्रंथ है तो भास्कराचार्य ने बारहवीं सदी में लिखा था, उसके बारे में हम चर्चा करने वाले हैं। हुआ ये कि 1114 में उनका जन्म हुआ और 2014 में उनके जन्म को 900 साल पूरे हुए। उस बहाने।
देश के और विदेशों में भी कुछ कॉन्फ्रेंसेस हुए, कुछ सभाएँ हुई, मीटिंग्स हुई। तो हमने एक ऐसे ही कॉन्फ्रेंस थाना में रखा था। बाद में ये पता चला कि भाई ये कॉन्फ्रेंस में क्या होता है कि जो इसके ज्ञानी है वही लोग आते हैं, डिस्कशन करते हैं। तो ये नए पीढ़ी को ज्ञान पहुंचना चाहिए। तो नए पीढ़ी को ज्ञान कैसे पहुंचे, तो इसलिए मैंने लीलावती ग्रंथ के आधार पर वर्कशॉप्स करने शुरू किए स्कूलों में, स्कूल बच्चों के लिए। इसकी शुरुआत भोपाल में हुई। उस वक्त मैंने Hindi में भाषण दिया था। राजस्थान में भी बोला हूँ। वैसे मुझे बहुत आदत नहीं है Hindi की, फिर भी मैं कोशिश करूँगा। तो उसके बाद में महाराष्ट्र में, आंध्र प्रदेश में, कर्नाटक में कई वर्कशॉप्स मैंने 2014 से किए हैं। इसकी मालूमात जब Aanknaad को हुई तो उन्होंने कहा कि भाई क्या हम इसका एक सिस्टमेटिक वेबिनार कर सकते हैं। ये कोरोना का पीरियड था, तो कोरोना के पीरियड में तो स्कूल में जाके इंटरेक्शन करना पॉसिबल नहीं था, तो उन्होंने कहा कि भाई हम वेबिनार के माध्यम से बच्चों तक पहुंचते हैं। तो 2020 के मार्च को लेकर 2021 के फरवरी तक हमने मराठी में 24 सेमिनार मराठी में किए और उसे बहुत अच्छा प्रतिसाद मिला। उसके बाद में फिर हमने सोचा कि अब Hindi में करते हैं। तो ये पहला सेशन है। इस पहले सेशन में मैं आपको लीलावती ग्रंथ क्या है, उसकी विशेषताएं क्या है वगैरह मैं बताऊंगा। उसके बाद में जो सेशंस आएंगे तो हम एक एक विषय लेके उसके जो उदाहरण है वो सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। और हर सेशन के बाद मैं आपको एक गृहपाठ भी दूंगा जो आपको करके Aanknaad को भेजना है। आपके अगर कुछ सवाल होंगे तो आप Aanknaad को भेज सकते हो, तो उसके जवाब मैं दूसरे सेशन में, अगले सेशन में देने की कोशिश करूंगा। अब इस बैकग्राउंड के साथ मैं Aanknaad के ज्ञानेश जी से रिक्वेस्ट करता हूं कि वो हमारा, मेरा जो पावर पॉइंट मैंने उनको भेजा है वो शुरू करें।
Yes, yes sir, just
Gyanesh ji. हाँ हाँ। Lilawati ग्रंथ परिचय ऐसा मैंने नाम दिया है। ये ये मेरा नाम है। वैसे अभी अश्विनी मैडम ने बताया तो तो मेरी बहुत लंबी career Tata Institute of Fundamental Research में गई है। उसके बाद में मैं थाना के एक इंटरनेशनल एकेडमी में काम करता हूँ। अभी कुछ सालों से मैप एपिक से जुड़ा हूँ। तो ये जो सेशंस होने वाले हैं, ये मैप एपिक से तरफ़ से हो रहे हैं। तो ये इसकी बैकग्राउंड है। थोड़ा हम आगे जाते हैं। नेक्स्ट स्लाइड प्लीज़ तो Lilawati के बारे में बोलने के पहले मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि अपने देश को बड़ी परंपरा है गणित की। बहुत जगह पे ये कहा जाता है कि भाई यहाँ पे बहुत सालों से गणित होता था। एक अनुभव मैं आपको देना चाहता हूँ। कुछ साल पहले मैं शिकागो शहर में लेक्चर दे रहा था। जैसे इन्होंने बताया कि मैंने ट्राइबल स्टूडेंट्स के लिए काम किया है। ट्राइबल स्टूडेंट्स को गणित कैसे सिखाया जाए, इसके बारे में जो मेरा काम है वो मैं प्रेजेंट कर रहा था। उस प्रेजेंटेशन के बाद एक अमेरिकन प्रोफेसर खड़े हुए और बोले कि doctor Agarkar what type of mathematics do you teach? Your people come here and grab all the IT positions. ये उनका दर्द है क्योंकि यहाँ के बहुत लोग जाकर IT में करियर करते तो अभी तो अमेरिका में जो बड़े बड़े संस्था है उसके प्रमुख भी भारतीय बन गए हैं। तो मैंने जवाब में उनको कहा कि सर हमारे बच्चों को गणित सिखाने की ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि हमारे जीन्स में ही गणित है। आप जो स्कूल में गए, कॉलेज में गए, उनके बारे में पूछ रहे हो, मैं तो आपको ये बताना चाहता हूँ कि जो औरत सब्ज़ी बेचती है, सब्ज़ी मंडी में उससे ये आधा किलो लो, वो पाव किलो लो, वो डेढ़ किलो लो, उसके बाद में उसको पूछो कितना हुआ, वो इमीडिएटली बताती है। उसे कैलकुलेटर की ज़रूरत नहीं है और वो कभी कभी गलत नहीं होती है। तो ये ये जो परंपरा है हमारी गणित की, ये कुछ कारणवश तेरहवीं सदी से खंडित हुई। आ, कुछ लोगों ने उसकी सेवा चालू की, लेकिन फिर भी बहुत पुरानी परंपरा है। ये जो कहा जाता था गणित के बारे में, जो हमारे पुराने ग्रंथों में लिखा है, वो ऐसा लिखा है, यथा शिखा मयूराणा नागाना मनयो यथा तद्वत वेदांग शास्त्राणा गणितम मूर्धनि स्थितम। इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है कि मयूर जो मोर होता है, मयूर के सिर पर।
उसका ये तुरा होता है डिज़ाइन, शिखा जिसे कहते हैं। नाग के सर पर ही उसका मणि होता है। उसी तरह सभी वेदांग शास्त्रों में गणित का स्थान बहुत ऊँचा है, ये आ, कहा गया है हमारे पुराने स्क्रिप्चर्स में। और उसी हिसाब से आप देखा जाए तो बहुत लोगों ने गणित की सेवा कई सालों से की है। उसके कुछ उदाहरण मैं आपको देता हूँ। मैंने क्या किया है, मैंने एक ग्रंथ का नाम लिखा है और उस ग्रंथ को लिखने वाले कौन है इसका नाम लिखा है और कब का समय था ये बताने की कोशिश की है। अब बहुत पुराने ग्रंथों पर नहीं जाऊँगा मैं, मैं शुल्ब सूत्रों से शुरू करूँगा। शुल्ब सूत्र ये ईसाई पूर्व में हुआ है सन में, और उसमें बोधायन, कात्यायन इन्होंने बड़ा कंट्रीब्यूशन किया है, जिसे हम पाइथागोरस थ्योरम कहते हैं। ये थ्योरम भी वहाँ पर बड़ी अच्छी तरह से बताया गया है। वो यही परंपरा चालू रखते हुए आर्यभट्ट जो ईस्वी सन के बाद हुए पांचवी सदी में, उन्होंने आर्यभट्टीय नाम का एक बड़ा खगोल शास्त्रीय ग्रंथ लिखा है, उसमें भी बहुत अच्छा गणित है। उसके बाद में आते हैं वराहमिहिर जो छठी सदी में आए और उन्हें पंच सिद्धांतिका नाम का ग्रंथ लिखा है। ब्रह्म स्फुट सिद्धांत नाम का ग्रंथ ग्रंथ ब्रह्मगुप्त ने लिखा है, वो सातवीं सदी का है। उसके बाद में महावीर आचार्य हुए, वो नौवीं सदी में उन्होंने गणित सार संग्रह लिखा है। और यही परंपरा हुई। इसमें एक भास्कर भास्कराचार्य नाम के भी गणिती थे, उन्हें भास्कर एक कहा जाता है। तो मैं ये बताकर कि भाई ये गणित की अभी बड़ी परंपरा है, ये बताकर अभी मैं भास्कराचार्य की तरफ आपको ले जाना चाहूंगा। नेक्स्ट स्लाइड ज्ञानेश। तो भास्कराचार्य, स्लाइड नहीं दिखाई दे रही ज्ञानेश, स्लाइड नहीं दिखाई रही।
Sir just a sec.
हाँ, तीसरी स्लाइड इसकी, हाँ हाँ हाँ। भास्कराचार्य जिन्हें भास्कर द्वितीय कहा जाता है क्योंकि इसी नाम से एक गणिती हुए थे पहले, तो उनमें डिफरेंशिएट करने के लिए भास्कर एक और भास्कर दो, भास्कर प्रथम, भास्कर द्वितीय कहते हैं, इन्हें भास्कर द्वितीय कहा जाता है। इनका जन्म बारहवीं सदी में हुआ था और हमारे हम जो शालिवाहन शक कैलेंडर इस्तेमाल करते हैं उसके हिसाब से एक हजार उनचालीस शके में उनका जन्म हुआ, जो अपने ग्रेगोरियन कैलेंडर के हिसाब से ग्यारह सौ चौदह होता है। और विज्जलवीर उनके नाम जन्म का स्थान था, जो महाराष्ट्र में चालीस गांव के नजदीक है। और ये ये जो पुतला आपको राइट साइड में दिखाई देता है, ये वही के नजदीक से लिया हुआ है। वो एक पाटन नाम का गांव है चालीस गांव के पास, वहाँ के जंगल में ये पाया जाता है। और ये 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 जगह क्या है, तो इस जगह पर उनके जो पोते थे चांगदेव नाम के, उनका एक आश्रम था। चांगदेव भास्कराचार्य को अपना गुरु मानते थे, तो उन्होंने ही गणित सिखाने पढ़ाने के लिए आश्रम शुरू किया था। वैसे भास्कराचार्य तो उज्जैन में काम करते थे, आपको पता होगा उज्जैन ये बड़ा ज्ञान का केंद्र था उन दिनों में, और खगोल शास्त्र के हिसाब से बहुत काम वहाँ चलता था, वहाँ खगोल विभाग के प्रमुख थे। तो जिन उनका जन्म जहाँ हुआ उसी आसपास चांगदेव ने अपना आश्रम बनाया था, और ये भी अभी भी ये पुतला अच्छी कंडीशन में है। और मैं विनती करता हूँ कि अगर किसी को पॉसिबल है, कभी आप चालीस गांव के नज़दीक जाते हो तो वहाँ से कुछ बारह पंद्रह किलोमीटर के अंतर पर ये पाटन नाम का गांव है, इसे जरूर विजिट कीजिएगा। अभी नेक्स्ट स्लाइड लीजिए, नेक्स्ट स्लाइड। अब ये जो भास्कराचार्य थे, जैसे मैंने आपको कहा कि ये खगोल विभाग के प्रमुख थे वहां पर, तो वो बहुत लेखन कार्य करते थे। वो जब उनकी उम्र जब छत्तीस साल की थी, मतलब 1150 में, उन्होंने एक बहुत बड़ा ग्रंथ लिखा जिसका नाम सिद्धांत शिरोमणि है। और ये सिद्धांत शिरोमणि के चार भाग है। तो चार भाग में से पहला तो Lilawati, जो बेसिकली अंकगणित है, बीजगणित जो जिसे हम अव्यक्त गणित कहते हैं, गोलाध्याय जो पृथ्वी के बारे में की ज्योमेट्री है वो, और ग्रह गणित बाकी से ग्रह तारों के बारे में। आ, और भी कुछ उन्होंने लिखे, करण कुतूहल नाम का भी ग्रंथ लिखा है आप, लेकिन हम सिद्धांत शिरोमणि पर फोकस कर रहे हैं तो उसका नाम मैंने यहाँ नहीं लिखा है। अब इन चार हिस्सों में से Lilawati बहुत ही प्रसिद्ध हुई, क्योंकि ये एक तो सिंपल है, स्कूली बच्चों के लिए उपयुक्त है और जनरल पब्लिक के भी बहुत उपयुक्त है। तो इसकी वजह से ये ये ज़्यादा प्रसिद्ध हुई। रिकॉर्ड में ऐसा कहा जाता है कि कई स्कूलों में इसका पाठ्य पुस्तक करके ही इस्तेमाल किया जाता था कई सालों में, सालों तक, और इसके कई भाषाओं में भाषा रूपांतरण हुए हैं। तो उसके बारे में चर्चा हम बाद में करेंगे। अब हम लीलावती ग्रंथ पर आते हैं। नेक्स्ट स्लाइड प्लीज़ नेक्स्ट अब ये लीलावती ग्रंथ जो आ, लिखा हुआ है उसके बारे में अलग अलग बातें कही जाती है। लीलावती कौन थी वगैरह वगैरह। तो एक कहानी है कि लीलावती ये भास्कराचार्य के लड़की का नाम था। और भास्कराचार्य जैसे खगोल शास्त्रज्ञ थे वैसे ही ज्योतिष में भी विश्वास रखते थे। उन्होंने उसकी अपनी ही लड़की की कुंडली बनाई। और जब कुंडली बनाई तो उसे पता चला कि इसका वैवाहिक जीवन अच्छा नहीं होगा क्योंकि कुछ साल बाद उसके पति गुजर जाएँगे। अब इसको टालने के लिए एक मुहूर्त उन्होंने निकाला था और उस मुहूर्त को अचीव करने के लिए उसने एक घटिका पात्र बनाया था। घटिका पात्र ऐसा होता है कि एक ऐसा क्या बोलते हैं, मट्टी का बर्तन होता है, उसे नीचे से एक छोटा सा छेद होता है। उसको पानी में रखो तो वो छेद से पानी ऊपर आता है और जब ये घटिका पात्र पूरा भर जाता है तो नीचे जाता है। कितने समय के बाद वो घटिका कब आएगी ये देखने के लिए उन्होंने किया। लेकिन हुआ ये कि जहाँ घटिका पात्र रखा हुआ था वहाँ कितना समय और है देखने के लिए वो गई। और कहानी ऐसी कहती है कि उनके नाथ की जो छोटी सी मणि था वो उसमें गिरा और छेद बुझ गया और घटिका पात्र डूबने के लिए ज़्यादा समय लगा और उस मुहूर्त पर उसकी शादी नहीं हो पाई और जो होना था वही हुआ। उसके बाद में उसके पति का वियोग हुआ और पति वियोग के बाद वो फिर वापस आई पिताजी के घर। फिर पिताजी ने उसे एंगेज रखने के लिए, काम में रखने के लिए गणित बताने शुरू किए। वो एक, एक उदाहरण देते थे और लीलावती इतनी होशियार थी कि उसका जवाब एकदम दे देती थी, इमीडिएटली दे देती थी। और ये जो भी चर्चा है, डिस्कशन है between father and daughter, Bhaskaracharya और Lilawati का, यही इस Lilawati में लिखा हुआ है। जो उदाहरण आएँगे उसमें भी आपको पता चलेगा कि किस तरह से वो Lilawati को एड्रेस करे है, कर रहे हैं, उसका नाम लेकर उदाहरण सॉल्व करने के लिए बोल रहे हैं, ये आपको आगे देखने को मिलेगा। आ, इस कहानी का हिस्टोरिकल सपोर्ट वैसे आ, मिला नहीं है, लेकिन एक अंग्रेजी किताब में मिला हुआ एक पिक्चर मैंने यहाँ आ रखा है। इसके बारे में एक्सपर्ट्स में बड़ी चर्चा है, लेकिन ये कहानी बड़ी रोचक है। और स्पेशली मैं इसलिए बताता हूँ कि हमारे स्कूलों में जो लड़कियाँ हैं उनको ये पता चले कि भाई बारहवीं सदी में भी लड़कियों को गणित सिखाने की कोशिश की जाती थी। अभी एक ग्रुप आपको पता होगा जो gender and science and technology नाम का एक ग्रुप है, वो उनका उनका अभ्यास ये है कि भाई लड़कियाँ विज्ञान और गणित की तरफ बहुत कम आती है, स्पेशली गणित की तरफ उनका रुझाव कम होता है। तो भारत के दृष्टि से देखा जाए तो भारत को जो गणित की परंपरा है, लड़कियों ने, औरतों ने जो भी गणित में काम किया है, उसका विचार करते हुए लड़कियों ने बड़े पैमाने पे इस क्षेत्र में आना चाहिए, ये मैं इस बहाने कहना चाहूँगा। तो अभी आगे जाते हैं और अगला स्लाइड देखते हैं। ज्ञानेश, हाँ, अब ये कुछ हस्तलिखित के पेज मुझे मिले हैं। इसमें आपको दिखाई देखा कि भाई हाथ से लिखे हुए संस्कृत के श्लोक है, उसमें चित्र भी है। आप अगर यहाँ देखोगे तो एक खंबा है, उसके ऊपर मयूर बैठा हुआ है। ये उदाहरण मैं इसी स्लाइड शो में सेशन में दूँगा क्या है। इसी तरह से यहाँ पे कोई चित्र निकाला हुआ है। तो ऐसा आपको दिखेगा, ये जो उनको हस्तलिखित था वो वो सचित्र था, अच्छी तरह से लिखा हुआ है। कई जगहों पे उसे अभी भी संरक्षित करके रखा हुआ है, ये बहुत अच्छी बात है। तो आगे बढ़ते हैं ज्ञानेश जी, आगे की स्लाइड लीजिए। हाँ, तो Lilawati ग्रंथ की जो शुरुआत है वो गणेश स्तुति से आरंभ होती है। तो ये गणेश स्तुति क्या है, ये मैंने ग्रंथ से ली है। तो पहले इस स्तुति को हम पढ़ते हैं, उसके बाद में फिर उसका आ, Hindi में क्या अनुवाद है ये आ, बताने की कोशिश करता हूँ। तो मैं आ, उस वहाँ जाने के पहले आपको ये बताना चाहता हूँ कि Hindi के लिए मैं ये ये किसी किताब को रेफर कर रहा हूँ, आपको क्लियर कट हाँ तो मेरा ख्याल उल्टा दिखता है। आ, ये आ, मैंने बनारस से मंगवा मंगवाया है। ये रामचंद्र पांडेय नाम के व्यक्ति ने लिखा हुआ है। चौखंबा कृष्णदास अकादमी वाराणसी ने इसे पब्लिश किया है। तो इस किताब का मैं रेफरेंस लूँगा। यहाँ ने, यहाँ उन्होंने जो भी उसका रूपांतरण किया है, उसका इस्तेमाल मैं करूँगा। अभी हमें काम का विभाजन ऐसे किया है, ये जो संस्कृत श्लोक है, हम जिन्हें संस्कृत की जानकारी है उन्हें हम विनती करेंगे कि वो संस्कृत का श्लोक पढ़ेंगे। उसके बाद में फिर मैं उसका हिंदी रूपांतरण आपको बताऊँगा। तो बापट मैडम जरा पढ़िए।
यस सर एक मिनट।
हरिओम।
uh, मैं पहले आसावरी बापट मैडम की पहचान करा लेना चाहती हूँ। उनका एम ए बी एड हुआ है और गवर्नमेंट स्कूल्स तथा जूनियर कॉलेज में उनका अध्यापन का सत्ताईस साल का अनुभव है। उन्होंने संस्कृत और इंग्लिश लैंग्वेज वहाँ पढ़ाई है और 25 सालों से वे संस्कृत भारती संस्था की कार्य करती है और वो भी वे विनामूल्य संस्कृत का अध्यापन करती है। तो मैं उनसे दरख्वास्त करती हूँ कि वो श्लोक पढ़े। Thank you so much.
नमः सर्वेभ्यः। सभा को प्रणाम करती हूँ मैं। Lilawati ग्रंथ से गणेश स्तुति। प्रीतिर्भक्तजनस्य यो जनयते विघ्नं विनिघ्नं स्मृत। तं वृन्दाकरवृन्दवन्दितपदं नत्वा मतङ्गाननम्। पाटी सद्गणितस्य वच्मि चतुरप्रीतिप्रदां प्रस्फुटाम्। संक्षिप्ताक्षरकोमलामलपदैर्लालित्यलीलावतीम्।
धन्यवाद बापट मैडम। ये संस्कृत में शब्द इतना बड़ा होता है कि वो कहाँ उसको तोड़े और किस तरह पढ़े, जरा दिक्कत आती है, लेकिन आपने बहुत अच्छा काम किया। धन्यवाद। इसी तरह से आपका सहकार्य हमें आ, मिलता रहेगा। आ, तो अ, पीछे पीछे जाइए ज्ञानेश, आप आगे मत जाइए, जब जब तक मैं नहीं कहूँगा आप आगे मत जाइए। इसके इसके पहले की स्लाइड। हाँ, तो इसका जो अर्थ है वो अर्थ इस तरह है हिंदी में, जो स्मरण करने मात्र से विघ्नों का विनाश करते हुए भक्तजनों में अनुराग उत्पन्न करते हैं तथा देवताओं के समूह से वंदित चरणों वाले उन गजानन श्री गणेश जी को प्रणाम कर विद्वानों को प्रीति प्रदान करने वाली सुस्पष्ट, संक्षिप्त अक्षरों वाली, कोमल, निर्दोष पदों से युक्त, लालित्य गुण संपन्न लीलावती नामक सुंदर व्यक्त गणित की प्रक्रिया को कह रहा हूँ। तो ये उनका इंट्रोडक्शन है। शुरुआत में आपको पता है हमारे यहाँ ये प्रथा है कि हम गणेश जी का स्मरण करते हैं किसी भी काम को शुरू करने के पहले। इन्होंने किताब के शुरू में ही गणेश जी का गणेश जी को याद किया है और उनका स्तुति भी की है। और उसके बाद में ये बताया है कि भाई ये जो किताब मैं लिख रहा हूँ वो कैसी है? तो प्रीति प्रदान करने वाली सुस्पष्ट संक्षिप्त अक्षरों वाली, क्योंकि उन्होंने श्लोक में लिखा हुआ है, कोमल, निर्दोष पदों से युक्त, लालित्य गुण संपन्न, लीलावती नामक सुंदर व्यक्त गणित। अव्यक्त गणित को हम बीज गणित कहते हैं, तो व्यक्त गणित यानी इसे पाटी गणित भी कहा जाता है कि प्रक्रिया को मैं कहा रहा हूँ, ये पहले शुरुआत में वो बताते हैं। तो हम थोड़ा अभी आगे जाते हैं। तो इनकी विशेषता क्या है भास्कराचार्य की लिखने की, लिखने की बड़ी विशेषता है। एक विशेषता यह है कि भास्कराचार्य क्या कहते करते हैं कि पहले तो एक तत्व प्रिंसिपल बताते हैं कि हमें अगर ऐसे ऐसे सिचुएशन में उदाहरण दिया जाए तो क्या करना चाहिए, और ये बताने के बाद वो उसी प्रकार का एक उदाहरण देते हैं। इस तरह से आ, उनका चलन है। उन्होंने खुद कोई उदाहरण चुरा के नहीं दिखाया है, लेकिन उसकी जरूरत भी नहीं है, क्योंकि जिस जे जो सूचना वो देते हैं उसी का हम पालन करेंगे तो बराबर रास्ते पे जाएंगे। तो एक व्यस्त विधि नाम की कंसेप्ट है। व्यस्त विधि का मतलब क्या है? व्यस्त विधि का मतलब ऐसा है कि भाई अगर मैं ये कहूँ कि मेरे पास एक अंक है, उसे मैं दस से गुणता हूं तो मुझे बीस मिलते हैं, तो मेरा अंक, मेरे मन में क्या अंक होगा? तो क्या क्या मैंने गुनकर मैंने आपको बीस बताया है, तो अब मेरा मन का अंक लेने के लिए क्या करना पड़ेगा? उसकी उल्टी क्रिया करनी पड़ेगी। मैंने गुना था, आपको भागाकार करना पड़ेगा। और मैं अगर कहता हूँ कि मेरे पास पांच है, उसमें और कुछ अंक मिलाकर मुझे दस मिलते हैं, तो मैंने मिलाने की कृति की, आपको उसे निकालने की कृति करनी पड़ेगी। इसे व्यस्त विधि कहते हैं। उसके बारे में ये जो श्लोक है वो अभी बापट मैडम पढ़ेगी, उसके बाद में फिर मैं उसका Hindi रूपांतरण करूंगा। बापट मैडम।
व्यस्त विधिः। छेदं गुणं चीदं वर्गमूलपदं कृतिं ऋणं स्वं स्वं ऋणं कुर्यात् दृश्ये राशि प्रसिद्धये।
अथ स्वांशाधिको नेतु लवाढ्यो नो हरो हरः। अंशसस्त्व अंशसहस्त्वविकृतस्तत्र अंशसहस्त्वविकृतस्तत्र विलोमे शेषमुक्तवत्।
Thank you madam. अब इसका आ, मैंने अभी थोड़े इस पे बताया था यही भाषांतर इसी तरह करता है। विलोम प्रकार से राशि के ज्ञान के लिए दृश्य अंक में भाजक को गुणक करना है। गुणक को भाजक वर्ग को मूल मूल को वर्ग ऋण को धन एवं धन को ऋण करके क्रिया करने से अभिष्ट राशि मिलती है। मैं अगर कहूँ कि मेरे पास एक अंक है उसका मैं वर्ग करूँगा तो मुझे सोलह मिलते हैं तो ये संख्या क्या है? तो आप क्या करेंगे? मैंने वर्ग किया था, आप उसको वर्गमूल निकालो। इसी इसी को व्यस्त विधि कहते हैं। तो ये उनकी एक स्टाइल है कि वो पहले एक तत्व प्रिंसिपल बताते हैं, फिर उसके बाद में वो उसी पर आधारित एक उदाहरण देते हैं। अब वो उदाहरण हम अगले आगे आगे के स्लाइड में देखेंगे। जाने आगे स्लाइड। हाँ अब ये जो उदाहरण है ये भी श्लोक के रूप में, जैसे आपने आपको मैंने बताया कि पूरा कि पूरी किताब ही श्लोक के रूप में है और बहुत अच्छी तरह से लिखा हुआ है। तो बापट मैडम आप इसको भी पढ़िए।
जी व्यस्त विधि पर गणित। यस्त्रिघ्नस्त्रिभिरंवितः स्वचणैर्भक्तस्ततः सप्तभिः स्वत्र्यंशेन विवर्जितः स्वगुणितो हीनो द्विपञ्चाशता। तन्मूलेष्टयुते हृते च दशभिर्जातं द्रयं ब्रूहितं। राशिं वेत्सिह चञ्चलाक्षि विमला बाले विलोमक्रिया।
धन्यवाद मैडम। आप आपने एक स्पेशल बात यहाँ देखी होगी। वो क्या कहते हैं, गणित में ही वो कहते हैं कि ये चंचलाक्षी बाले, इस तरह से गणित की किताब पढ़ने की हमें आदत नहीं है, क्योंकि हमारा गणित का किताब ऑर्डरलेस, कलरलेस, टेस्टलेस ऐसा होता है। लेकिन यहाँ अपने लड़के को वो ये कहते हैं कि ये चंचलाक्षी बाले, यदि तुम सुंदर विलोम क्रिया को जानती हो तो उस राशि को तीन से गुणकर अपना त्रिगुणित चतुर्थांश, तीन चतुर्थांश जोड़कर उसमें सात का भाग देकर अपना एक चतुर्थांश घटाकर उसको अपने से ही गुणात यानी वर्ग कर पुनः उसमें बावन घटाकर उसका मूल लेकर उसमें आठ जोड़कर दस से भाग देने पर भागफल दो होता है।
अब देखिए, जैसे ऊपर के श्लोक में बताया गया कि हमें क्या करना है, अब उस पर ये उदाहरण है। उदाहरण सिंपल नहीं है और इसको हम सॉल्व करेंगे जैसे हम आगे आगे बढ़ेंगे। आज मैं ये गणित नहीं सॉल्व नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि आज मैं परिचय करने के मूड में हूँ लीलावती का। आ, मुझे पता है कि ये गणित छुड़ाने में आपको रुचि होगी, अगर आप कहे तो कोशिश कीजिए, लेकिन मैं अगले सेशंस में ये करूँगा। मुझे ये बताना था कि भाई भास्कराचार्य की पद्धति क्या है। पद्धति ये है कि वो श्लोक पहले बताते हैं, पद्धति किस तरह से करना है ये बताते हुए बाद में उदाहरण देते हैं, और वो पढ़ने वालों को डायरेक्ट एड्रेस करते हैं, और ये भी बताते हैं कि तुम अगर सुंदर विलोम क्रिया को जानते हो, ये इसको इसके इसे हम हिंट कहते हैं कि भाई मैं सुझाया आपको अब इस क्रिया का इस्तेमाल करना है, ये इसकी स्पेशलिटी है। तो थोड़ा आगे बढ़ते हैं और और कुछ ऐसे ही मजेदार उदाहरण समझने की कोशिश करते हैं। ज्ञानेश आगे का देखिए, भास्कराचार्य उनके गणित में पशु पक्षियों को लाते हैं, पेड़ पौधों को लाते हैं, कीड़े मकोड़ों को लाते हैं, फूलों को लाते हैं। इस तरह से भास्कराचार्य ने क्या किया है कि हमारे आजू बाजू में जो है उस सब में गणित कैसा है, तो इसकी ये इसकी वजह से हमें गणित छुड़ाने में दिलचस्पी पैदा होती है। तो एक उदाहरण उन्होंने जो तो आपको पता है, मैंने हस्तलिखित दिखाया था, हस्तलिखित में एक खंबा था, उसके ऊपर एक मोर मयूर बैठा था। तो वो जो हस्तलिखित में दिखा था उसका ये भाषांतर, उसका ये रूपांतर है, जो पहले संस्कृत श्लोक में बाबा मैडम पढ़ेंगे, उसके बाद में फिर मैं उसका हिंदी रूपांतरण बताऊंगा। बाबा मैडम।
जी। सर्प और मयूर। अस्ति स्तंभतले बिलं तदुपरि क्रीडा शिखण्डी स्थितः। स्तंभे हस्तनवोच्छिते त्रिगुणित स्तंभ प्रमाणान्तरे। दृष्ट्वा हिं बिलमाव्रजन्तमपतत् तिर्यक् तस्योपरि। क्षिप्रं ब्रूहि तयोर्बिलात् कतिमितै साम्येन गत्योर्युतिः।
धन्यवाद मैडम। इसका हिंदी में अर्थ ऐसा होता है, एक स्तंभ के नीचे एक बिल है।
नौ हाथ ऊँचे उस स्तंभ पर एक मयूर बैठा है। उनके स्तंभ के तीन गुने हाथ की दूरी पर मतलब नौ गुना तीन सत्ताईस दूरी पर बिल में जाते हुए एक सर्प को उसने देखा। वह कर्ण मार्ग से उस सर्प को पकड़ने के लिए टूट पड़ा। यदि सर्प और मयूर की गति समान हो तो बिल से कितनी दूरी पर मयूर ने सर्प को पकड़ लिया? आप में से जिसको गणित की जानकारी है वो कहेंगे कि ये तो ये तो पाइथागोरस थ्योरम पर आधारित उदाहरण है। हम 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 इस छुड़ाने की कोशिश करेंगे जब इस प्रकार के उदाहरण, बहुत बहुत उदाहरण है, एक ही नहीं, ऐसे बहुत उदाहरण है और वो उसको छुड़ाने की कोशिश बाद में करेंगे। लेकिन मैं ये यहाँ बताना चाहता हूँ कि भाई इन्होंने कैसे कैसे उदाहरण <laughs> लिए हैं अपने आजू बाजू में घटने वाली घटनाओं को लेकर, अपने जिस जिससे बच्चों में रुचि पैदा होगी, ऐसे सिचुएशन लाकर ये बताने के लिए मैंने ये श्लोक अभी लिया है। इसको गणित को हम बाद में करेंगे। आगे जाइए, ग्यारहवीं स्लाइड लीजिए ज्ञानेश। हाँ, तो मैंने शुरुआत तो गणेश स्तुति से की थी। शुरुआत का श्लोक क्या था ये मैंने आपको बताया था। अब लीलावती में कुछ दो सौ पैंसठ श्लोक है और उसके आखिर में भी एक श्लोक है जिसे हम अंतिम श्लोक कहेंगे। वो भी बड़ा महत्वपूर्ण है, बड़ा अर्थपूर्ण है। तो बापट मैडम को मैं विनती करता हूँ कि वो इसको पढ़े।
जी, अंतिम श्लोक। येषां सुजति गुणवर्गविभूषिताङ्गी शुद्धाखिलव्यवहरति खलु कण्ठसक्ता। लीलावतीह सरसोक्तिमुदाहरन्ति तेषां सदैव सुखसम्पदुपैति वृद्धिम्।
धन्यवाद मैडम। तो इसका अर्थ हिंदी में ऐसा होता है, जिन छात्रों को भाग, गुणक, वर्ग, श्रेणी, मिश्र आदि व्यवहार से युक्त सरस लीलावती नामक पाटी गणित का अभ्यास उनके सुख संपत्ति की वृद्धि होती रहती है। क्यों? तो अश्विनी मैडम ने पहले कहा है कि भाई गणित सभी तरफ, और गणित को अगर आप समझ लेते हो तो बहुत सी बातों की समस्या को हम हल कर सकते हैं। और आजकल मैथमेटिकल लिटरेसी नाम का एक टर्म अंग्रेजी में इस्तेमाल करते हैं, गणित की साक्षरता, जो हम कई जगहों पे लाने की कोशिश करते हैं। तो उस हिसाब से अगर देखा जाए तो ये अंतिम श्लोक में जो भी उन्होंने कहा। और जब हम Lilawati का ये जो वेबिनार सेशन है पूरा करेंगे तो आपको पता चलेगा कि ये कितना इम्पोर्टेंट ग्रंथ है, कितने अच्छे अच्छे उदाहरण है, उदाहरण वहाँ पर दिए गए हैं। और गणित में रुचि आने के लिए उसे किस तरह से इस्तेमाल किया जाए, ये सब आपको पता चलेगा। तो मैं बापट मैडम का शुक्रगुजार हूँ। तो अभी लास्ट स्लाइड लीजिए। हाँ। हाँ तो अभी मैं आपका सबका धन्यवाद करना चाहता हूँ। आज मैंने बहुत ज़्यादा श्लोक नहीं लिए हैं। इसके बाद में हमें कुछ समय ज़्यादा मिलेगा, वहाँ श्लोक लेंगे। एक एक विषय लेकर उसके जो उदाहरण है वो लेकर उसे हम सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। और उदाहरण छुड़ाने के बाद उसी प्रकार का एक उदाहरण मैं आपको गृहपाठ करके दूँगा, जो आपको सॉल्व करके भेजना है Aanknaad को। आज का गृहपाठ बहुत सिंपल है। मैंने ये कहा कि भाई ये जो भास्कराचार्य ने Lilawati नाम का ग्रंथ लिखा है, उसका कई भाषाओं में रूपांतरण हुआ है। अभी अभी अब हमें कुछ समय मिलता है तो थोड़ा ये मालूमात करने की कोशिश कीजिए कि किन किन भाषाओं में इसका रूपांतरण हुआ है, कब कब हुआ है। देखिए, बारह, ग्यारह सौ पचास में लिखी ये किताब अब नौ सौ साल से ज़्यादा समय हो गया है। इन नौ सौ सालों में आ, इनके आ, कई भाषाओं में रूपांतरण हुए हैं। मैंने और कई भाषाओं में देखे हैं खुद। तो आ, मैं आपको ये विनती करता हूँ कि ये ये जो इंफॉर्मेशन है वो कोशिश कीजिए, आजकल तो इंफॉर्मेशन बहुत इजीली मिल जाती है, और Aanknaad को लिख कर भेजिए। आज मैं यहीं रुकता हूँ। आपके अगर कुछ प्रश्न हो गए तो भी आप Aanknaad की तरफ भेज दीजिए, उस पर हम विचार करके आपको जवाब देने की कोशिश करेंगे। मेरा आ, मकसद ये है कि गणित में रुचि आने के लिए और भारत की जो गणित परंपरा है उसे अगले पीढ़ी के सामने रखने के लिए मैं कोशिश कर रहा हूँ। उसमें मुझे बड़ा यश मिला है, मुझे आनंद भी उससे मिलता है और मुझे भरोसा है कि हरियाणा राज्य के लड़के इसका जरूर फायदा उठाएँगे। तो मैं आप सबका आज के लिए धन्यवाद करता हूँ। तो और अश्विनी मैडम को हैंड ओवर करता हूँ। Thank you.
Thank you so much sir. आप देख सकते हो बहुत ही बढ़िया सेशन हुआ है। Agarkar Sir और बापट मैडम दोनों ने बहुत ही अच्छी तरीके से ये सेशन कंडक्ट किया है। तो इनके सेशन से आपको पता चलेगा कि अपने रोज डे टू डे लाइफ में जो भी इंस्टेंसेस आते हैं, जो भी आपको आजू बाजू में दिखता है, उसके ऊपर ही ये सब कुछ गणित आधारित है। तो आप देखोगे कि ये जो श्लोक है, जो जिसका निरूपण बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में Agarkar Sir ने किया है, आप देख सकते हो कि रोज के लाइफ के एक्सपेरिमेंट्स हैं या इंस्टेंसेस हैं जो बताए गए हैं और बहुत अच्छी तरीके से सर ने एक्सप्लेन किए हैं। Thank you so much sir. Now मैं मिस्टर अवधूत गोडबोले जी, जो कि स्टेट हेड है प्रोजेक्ट्स के मैपेपिक कम्युनिकेशंस प्राइवेट लिमिटेड की ओर से, तो उनको अनुरोध करती हूँ कि वो कैलेंडर का इनॉग्रेशन करें।
कैलेंडर के बारे में जरा बताइए।
यस, सो आप देख सकते हो कि बहुत ही बढ़िया कैलेंडर है और ये जो कैलेंडर है, हम लोग हर एक Lilawati के सेशन में ये कैलेंडर प्रस्तुत करने वाले हैं। इसके ऊपर कुछ प्रश्न पूछे गए हैं हमारे Lilawati के जो सेशन होता है उसके ऊपर बेस्ड ये क्वेश्चंस रहेंगे। आपको ये क्वेश्चंस के जवाब लिखने हैं और ये जवाब लिखकर हमें भेजने हैं। उसका व्हाट्सअप, व्हाट्स आप उसका इमेज लेके व्हाट्सअप भी कर सकते हो। उस पर एक नंबर दिया है, व्हाट्सअप नंबर दिया है, उसके ऊपर आप ये पोस्ट कर सकते हो। यस, और आपको ये करना है, ये एक्टिविटी करने में आपको भी बहुत मजा आएगा और आप गणित भी समझ पाओगे। Yes, so thank you so much. तो ये थी हम लोगों की गणित, गणित ये थी हम लोगों की कैलेंडर की एक्टिविटी। तो मुझे विश्वास है कि आप सब लोग ये एक्टिविटी बहुत ही अच्छी तरीके से करेंगे और आपको मजा भी आएगा और गणित भी समझ में आएगा। यस, तो आज का सेशन हम लोग यहीं समाप्त करते हैं। आ, मिलते हैं अगले सेशन में, आ, जो कि 16 तारीख को होगा, 16 अगस्त को होगा। टाइम सेम ही है, 11 से 12 बजे, और आ, आ, सब लोग मिलते हैं सोलह तारीख को 11 से 12 बजे। Yes, thank you so much.
Thank you, धन्यवाद।
धन्यवाद।